नमस्कार दोस्तो और वेलकम बैक आप देख रहे हिंदी आटम वाइस चैनल एपी टेखनिकल गुरू और मैं हूँ आपका होस्ट और आपका दोस्त एपी फ्रेंड्स बहुत सारी कमेंट्स इस तरह के आते हैं जिनमें सजेक्शन लिया जाता है कि जो नियूली ड्राइवर् प्राइविंग बाते हैं कि आप कहेंगे कि काफी छोड़ी बाते हैं लेकिन दोस्तों जब आप नियू गाड़ी लेंड करना सुरू करते हैं तो इस बारे में शॉट वीडियो है तो आप ये वीडियो देख सकते हैं अगर आप एक्सपर्ट हैं गाड़ियों के बारे में तो आप वीडियो कर सकते हैं और इसके लाबाई नियू ली गारियों के लिए उनके लिए ये वीडियो बनाई गई है वीडियो है तो देख सकते हैं बहुत ही सिंपल टेखनीक है देखे फ्रेंड़्स जब आप गाड़ी थोड़ा चलाना सी करें तो इस सबस्वेज सबसे बड़ी प्रॉब्लम ओवर्टेक करने में और उससे भी ज्यादा होती है रिवर्स करने में तो इसके लिए आप क्या इंस्टूमेंट ऐसे होते हैं आपकी गाड़ी में जिनका प्रियों कीजिए सबसे पहले आप अपना साइड मिरर एड़ेस्ट कीजिए यह देखिए बहुत सी गाड़ियों में इलेक्ट्रिकली एड़ेस्ट आता है लेकिन अगर मैन्यूल है तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है इस तरीके से एड़ेस्ट कीजिए और तब तक आप अपने ब्रेक पर पैर रख सकते हैं बैटर है कि आप पीछे होकर देखिए इस तरीके से य गाड़ी यह देख सकते हैं यह देखिए फ्रेंड्स बहुत ही सिंपल दीरे दीरे आप प्रियोक कीजिए यह देख सकते हैं इस तरीके से चलती रहेगी लेकिन आपको बिलकुल पीछे देखते रहना है यह तो मैं आपको हाथ में कैमरा पकड़ कर दिखा रहा हूँ इसलि हैंडल आप यह देखिए इस तरीके से रिवर्स होती रहेगी कोई प्रावलम नहीं है लेकिन आप स्पीड का जरूर ध्यान रखिए एकदम हाइफाई स्पीड में ने चलाएं क्योंकि आपको जब तक एक्सपर्ट ना हो जाएं तब तक आपको बिलकुल नॉर्मली करनी है गाड़ी जितनी आपको आवश्रकता है कहीं आप ट्रैफिक में हैं या कहीं पर आपको निकलना है या कहीं गाड़ी आपकी पार्क है तो आप इस तरीके से रिवर्स कीजिए बहुत ही आसानी से यह देखिए रिवर्स हो रही है कोई दिक्कत नहीं है लेकिन हमने जो बताया आपका एक पैर क्लश पर रहना चाहिए अपने हिसाब से क्लश आप छोड़िए धीरे-धीरे यानि जितनी स्पीड से आपको निकलना है और रिवर्स में हमेशा धीरे-धीरे ही निकलना होता है रिवर्स में कभी भी जटके से गाड़ी ना चलाएं बिलकुल आ कर दोड़िए अब। झालो हो जालो हो जालो है पपो जो डिला यह जरी को पाप है